परिचय तरुन अपने सामाजिक विज्ञान के प्रोजेक्ट के लिए एक गाउं में गया है गाउं शहर से एकदम अलग है गाउं बहुत हरा भरा है जबकि शहर में हर्याली मुश्किल से मिलती है गाउं की हवा में तास्की है प्रदूशन का नामो निशान नहीं है तरुन के लिए यह एकदम नया अनुभव है उसे तो शहर में धुआ और जहरीली कैसे गटकने की आदत है तरुन के दिमाग में यह सवाल आया कि क्या यह अंतर पेड़ों के कारण है इस पार्ट में हम विस्तार से जंगलों की बात करेंगे इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे जंगलों की परिभाशा बताना, जंगलों की संदचना बताना, जंगल से मिलने वाली चीजों की सूची बनाना, खादेश रंखला की परिभाशा बताना, खादेश रंखला के अंगों की सूची बनाना, इनसानों के लिए जंगलों का महत्व बताना, जंगल परिचय घने पेड़ों वाले धर्ती के विशाल क्षित्र जंगल कहलाते हैं पृत्वी के कुल भूक्षित्र का लगभग 30 प्रतिशत जंगलों से ठका हुआ है इन्हें वन भी कहते हैं जंगल में बड़े बड़े पेड़ी नहीं छोटे छोटे पौधे और जाड़ियां भी होती हैं जंगलों में तरहा तरहा के पेड़ पौधे यानि वनस्पती और जीवजन्तु पाए जाते हैं जीव जन्तू और वनस्पती के अलावा अनेक आधिवासी समुदाई भी जंगलों में रहते हैं। वे अपना भोजन और कपड़े जंगल से ही लेते हैं। जंगल से मिलने वाली चीजों से उनकी आजीविका चलती है। जंगलों की संदचना पेड़ों और जाड़ियों के उपरी हिस्से में शाखाएं और पत्तियां होती हैं। उसे मुकुठ या छत्र कहते हैं। उचे पेडों के छत्रों से जंगल की छत बनती है जंगल की छत छत्री की तरह जंगल को धूप से बचाती है जंगल की जमीन गर्म और आरद्र होती है इस पर पत्ते, शाखाएं, कीट पतंगें, काई और फपूंद तथा जीवानों जैसे सूख्ष्मजीव रहते हैं जो हमारी आँख को दिखाई नहीं देते यहाँ सूख्ष्मजीव जैवीक पदार्थ को विख्टित कर गहरे काले रंग का पदार्थ हुमस खाद बनाते हैं यहाँ खाद पौधों को पौश्टिक तत्व देती है और मिट्टी को उपजाव बनाती है जंगल की कई पड़ते दिखाई देती हैं क्योंकि पेड़ों की उँचाई अलग-अलग होती है सबसे उपरी परत ओवर स्टोरी कहलाती है जाडियों, जड़ी बूठियों और काई की निचली पड़तों से अंडर स्टोरी बनती है जंगल और उससे मिलने वाली चीज़ें पेड़ों से पैदा होने वाले बीजों को पवन, जल और जीव जन्तु हर तरफ पहला देते हैं जंगल की गर्म और आरद्र जमीन बीजों के अंकुरन के लिए उप्युक्त है अंकुरित पीजों से अंकुर फूटते हैं जो पहले पौधा और फिर पेड़ बन जाते हैं जंगल हमें इधन और फरनीचर के लिए लकड़ी, पशों के लिए चारा, औशधी वनस्पती, काघज, बास, रबड, गूंद और तरह तरह की दूसरी चीज़ें देते हैं खादे श्रिंखला नाष्टे का समय है, रिया पनीर का टुकड़ा खा रही है उसने सोचा कि क्यों न पता लगाया जाए कि इस पनीर के टुकड़े की शिरुवात कहां से हुई? पनीर दूद से बनता है और दूद गाए से मिलता है गाए वनस्पती यानि पौदे काती है पेड़ पौदे सूरच की धूप की मदद से अपना भोजन तैयार करते हैं इस तरह रिया खादे श्रिंखला की पहली कड़ी तक पहुँच गई है खादे श्रिंखला ऐसा सिलसला है जिसमें उर्जा एक जीव से दूसरे जीव तक पहुँचती है खादे श्रिंखला के मुखे अंग हैं सूरच, वनस्पती, जीव जन्तु और अपमार्च किया मुर्धाखोर सूरच उर्जा का प्रधान स्रोथ है, वनस्पती उत्पादक है क्योंकि वह धूप की मदश से अपना भोजन तयार करती है जीवजन्तु यानि पशु उपभूगता है। जीवजन्तु वनस्पती खाने वाले शाकाहारी या मास खाने वाले मासाहारी हो सकते हैं। कुछ जीवजन्तु सर्वहारी यानि वनस्पती और दूसरे जीवों दोनों को खाने वाले हो सकते हैं। अप मार्चक मुर्दा जीवों को खाते हैं। आईए खादे श्रंकला का एक आहसान सा उधारन लेते हैं। वनस्पती धूप की मदद से अपना भूजन तयार करती है। अजे खुझे मृत्त जीवों का सफाया किया। और उन्हें विक्डित कर खात बनाई। जिससे वनस्पती को पोशन मिला। इस तरह खाते श्रंकला का चक्र पूरा हो गया। जंगलों में ऐसी अनेक खाते श्रंकलाएं पनपती हैं। और आपस में जोड़कर खाते जाल बु जंगल प्रकाश संशिलेशन की क्रिया से वायू मंडल में ऑक्सीजन और कार्बन डायोकसाइट के बीच संतुलन रखते हैं। प्रकाश संशिलेशन की क्रिया से वनस्पती अपना भोजन तयार करती है। इस क्रिया में पौधों की पत्तियां सूरज के प्रकाश की मदद स इन्सान और जीवजन्तू कारबन डायॉकसाइट छोडते हैं। वनस्पती मिट्टी से जल सोखती है। प्रकाश संशिलेशन से शरकरा और आकसीजन बनती है। शरकरा पीड़ पौधों यानि वनस्पती के बाकी हिस्सों में चली जाती है। आकसीजन हवा में छोड़ती जाती है, जिससे इन्सान और जीवजन्तू सांस लेते हैं। इसलिए जंगलों को प्रिथ्वी को प्राण वायू देने वाले फेपड़े कहते हैं। जंगल और जल चक्र जंगलों की जल चक्र में महतपून भुमिका है। वे वाशपी करण के मात्यम से इसमें योगदान करते हैं। वाशपी करण ऐसी क्रिया है जिससे पौधों की पत्तियों और तनों से पानी की वाशप उड़कर वायू मंडल में जाती है। फिर यह उठकर हवा के संपर्क में आती है। यह वाशप ठंडी सतह को छूने के बाद संघनित हो जाती है। और बादल बनाती है। बादलों में जल की बूदें जब बहुत अधिक हो जाती हैं तो बारिश के रूप में धर्ती पर गिरती हैं। वर्षा का जल, वर्षा का पानी, जर्नों, नदियों और महा सागरों में पहुँचता है। जिससे जल चक्र पूरा हो जाता है। जंगल मिट्टी का कटाव रोकते हैं। लीना ने एक अखबार में एक सुरखी देखी। जंगल ना होने से आई अचानक पहाड। इसे पढ़कर वो जंगल और बाढ़ के बीच का संबंध जानने के लिए उत्सुक हो गई है। पौधों की जड़ें ना सिर्फ उन्हें मिट्टी में जमाती हैं, बलकि मिट्टी को भी बांधे रखती हैं। जंगल नश्ट होने पर मिट्टी की उपरी परत धीली हो जाती है। जिसे जल और पवन बहा ले जाते हैं। इसके कारण रेगिस्तान फैलता जाता है। मिट्टी की उप्जावश्यक्ति भी कम हो जाती है। मिट्टी की उपरी परत हड़ जाने से बारिश का पानी सोखने की मिट्टी की क्षमता कम हो जाती है इसके परिणाम सो रूप बाण आती है जंगल, वायू और धोनी प्रदूशन कम करते हैं आदिल एक क्लिनिक में है वहाँ आखों में खुझली और गले में खराज की शिकायत कर रहा है डॉक्टर ने कहा कि ये प्रदूशन के लक्षन है आदिल में जो लक्षन दिखाई दे रहे हैं उनका कारण फानों और कारखानों से निकलने वाला धुआ और जहरीली कैसे हैं अगर जंगल ना होते तो इस्थिती और भी खराब होती क्योंकि बेड कारबन डायोकसाइड सोख कर और आकसीजन छोड़ कर हवा को साफ कर देते हैं जंगल शहरी माहौल से उटते शोर को सोखते और रोकते भी हैं जिससे प्रिथवी रहने लायक हो जाती है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं घने पेड़ों वाले धर्टी के विशाल ख्षित्र जंगल कहलाते हैं जंगलों में तरहा तरहा के पेड़ पौधे यानि वनस्पती और जीव जन्तु पाए जाते हैं जंगल की सबसे उपरी परत ओवर स्टोरी यानि उपरी मन्जल कहलाती है जाड़ियों जड़ी बूटियों और काई की निचली परतों से अंडर स्टोरी बनती है जंगल हमें इधन और फरनीचर के लिए लकड़ी पशों के लिए चारा औशधिय वनस्पती काघज, बास, रबल, गोंद और तरह तरह की दूसरी चीज़ें देते हैं खादेश रिंखला ऐसा सिलसला है जिसमें उर्जा एक जीव से दूसरे जीव तक पहुँश थी है जंगल प्रकाश संशलेशन की क्रिया से वायू मंडल में ऑक्सीजन और कारवन डाय ऑक्साइट के बीच संतुलन रखते हैं जंगल वाशपी करण के मात्यम से जलचक्र में महतपून भूमी का निभाते हैं जंगल मिट्टी के कटाव और वायू तथा धूनी प्रदूशन को रोकते हैं